ओम् गुर्व वस्वगत ओम् तक्सवितुर्वरे इन्यम् भरलो देवस्त्य दीमः यो जोना प्रचोधया तुझुपिन जीना मरण की भाती, तुझुपे मरणा पावन का तुझुपिन जीना मरण की भाती, तुझुपे मरणा पावन काम, देश मेरे मैं रहू ना रहू पर, रहे निरंतर दे राना, भारत रहे निरंतर दे राना सन्माननिय अव्यास्पिट एवं सावरकरजी के जीवन तथा विचारों को जानने समझने की आखामशा रखते हुए, पूरे देश भर से यहां पे इकत्रिक होए, सभी आईयों, गर्यों, बित्रों मेरा जो यह सेशन है, मैं मांता हूँ सबसे लखी वाला सेशन है, क्यूं? क्यूंकि सब लोग चाय पीके आ रहते हैं, तो जहां तक हो सके, अगर मेरी बातों से नहीं सोए, तो सोने के और कोई, अंदेशा मुझे तो नहीं नजर आ रहा है, बाब कीजिए गा, हिंदी मेरी मात्रवाशा नहीं है, मेरी मात्रवाशा मरा किये, तो हिंदी में बोलना मेरे लिए उतना सरव नहीं है, कुछ एक हाथ शब्द अगर इधर उदर हो गए, तो माफ कर भीचिए, किन्तु यह जो है, इंस्टिट अफ लिडर्शिप मानेजमेंट, इंस्टिट अफ लिडर्शिप और गवर्नस, तो लिडर्शिप और गवर्नस यह तो ऐसे गुन है, कि इन दोनों गुनों के लिए बले वो लिडर्शिप हो, चाहे वो गवर्नस हो, इन दोनों गुनों के लिए आदर्शों की ज़रूरत पढ़ते हैं, कि आदर्श का जब कोई बात जलती थी, हम पश्चीनी देशों की ओर देखते थे, आदर्श में सबसे, मैं इन्होंने अभी बताया है, कि मैं बाजिराओ जी के बारे में भी बोलता हूँ, जब मैं जाता था लोगों से बोलने के लिए, कि आपको पता है, दुनिया में ऐस कौन सा सेनापती है, कौन सा योद्धा है, जो एक भी लडाई नहीं हारा, छोटे-छोटे बच्चे तक कहते थे, अलेक्जांडर, नेपोलियन, फिर मैं उन्हें बताने की कोशिच करता था, कि अलेक्जांडर भारत में आके यहां से भाग के वापिस गया था, या नेपोल और लिडर्शिप इन दोनों के दोनों, इन दोनों मुद्धों पर खरा हुतरने वाला, अगर कोई एक व्यक्ति कोई चुन सके, तो वो व्यक्ति है, वीर सावर कर, क्योंकि, क्योंकि, दो दिनों तक हम चार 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 चार, शायद 10, 12, 15 सबचेक्ट्स पर उनके विचार मन करें, फिर भी मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, और उतने ही सब्जेक्ट्स और उतने विशे बाती रहेंगी, अले ये सत्र दो दिनों का हो, या 22 दिनों का हो, सावर कर जी के चरित्र के पहलू, एक नहीं सैकड़ों गए, और अकेडमिकली अगर मैं बात करने की कोशिश कर के एक नहीं, एक से ज्यादा सैक्रों पहलू होते हैं, तब एक ठाप, एक धोका, एक पंदा, उस पंदे में पढ़ने का, उस पंदे में पढ़ने की शक्यता रहती है, उस पंदे में पढ़ने का आसार रहते हैं, वो पंदा कौन सा है? वो पंदा है कमपार्टमेंटलाइजेशन का पंदा, यानि क्या? हम सावरकरजी के जीवन के बारे में समझ रहे हैं, बहुत से गणवान में रप्ता मुझसे पहले मोंगे, लेकिन हमारे मन में शायद ऐसी प्रतिमा होने की चांसे हैं, कि सावरकरजी का जो जीवन था, सावरकरजी की जो जीवनी थी, उनका, मानिये, 883 से लेकर उनका पुने में जो शिक्षा हसिर की, वो जो काल है, वो हो गया उनकी शिक्षा का काल, उसके बाद में लंदन चले गए, तो वो हो गया क्रांती काल, उसके बाद में लंदन के भारत वापस बेजा गया, अंदमाज चले गया, तो वह उनके सजा का काल, फिर कहीं जाके आता है कि वो स्थलबस्टता के लिए रत्नागीरी पहुचे, रत्नागीरी जाकर उनों ने सामाजी कार्या किया, तो ऐसा माना जाने के चांसे बहुत ज्यादा है कि सावरकरजी का ज जो कमपार्टमेंट है, वो सिर्फ उतने ही काल तक सीमित है, यानि 1924 से लेके 1937 तक ही सीमित है, लेकिन वास्तों में ऐसा है नहीं, वास्तों में ऐसा है नहीं, क्योंकि कोई भी आदमी, कोई भी इंसान, चाहे वो सावरकर हो, चाहे आप या मैं हो, चाहे दुनिया का कोई कि भी इंसान हो कि वह कभी कंपार्टमेंट्स मेंम ही जीथा जो All cause के हमारे विचार होते हैं जो आज करेंश अमारे कृटिया उस सरी क्रिके करते हैं पर हमारे हमारे जन्म से लेके आज तब कोई अनेकों अनेकों मंत्वनों अनेकों विचावों का प्रभाव रहता है और आज जो हम कृती करते हैं आज जो हम काल्य करते हैं उनके परेणा हम जीवन के अंदर तक भी देख सकते हैं इसी लिए मैं कहता हूँ कि कोई भी आजमी कभी कमपार्टमेंट्स में नहीं जीता सावरकर जी का जो काल्य है सामाजिक असुरुष्चता निवारण तथा सामाजिक एकता उसे भी हमें ऐसे कमपार्टमेंट्स से परे हटकर देखने की ज़रूरत है और उसके बीच इस कार्य के बीच अगर हम ऐसे कमपार्टमेंट्स से परे जाकर देखने की कोशिश करें तो हमको सावरकर जी के लड़कपन में भी उसके बीच दिखाई पड़ते हैं मैं आपको एक कुदाहर्ण देना चाहूँ बात है 1902 मुंबई के दादर में एक हिंदू यूनियन ग्लब नाम की संस्था थी उस संस्था की खेमन तव्याख्यान माला समीती नाम से एक समीती का गठन हुआ था उस समीती की और से एक काव्यस पर्धा का अगर्जन किया था उस काव्यस पर्धा में सावर्करजी ने भाग लिया उस पर्धा में सावर्करजी को प्रधम पारितोशिक भी मिला आप पहेंगे वह इसा चरितरन आये के तो उन्हें पारितोशिक मिला इसमें आपने कौन सी अलग घटना बताई अलग बात ये है कि एक वो जो स्पर्धा थी उस पर्धा का विशय था बाल विद्वावों की दुस्किती का कतल उससे भी ज्यादा अलग बात ये थी कि सावरकर्जी की उम्र जिस वर्ष उनों ने ये कविता रिखी थी साथ है 1902 यानि सावरकर्जी की उम्र थी मात्र 19 साल आज की वाशा में बोड़े तो अगर कंपेर करें तो आज हमारे बच्चे छोड़ दीजे हम खुद जब टीम एज में थे हमने से भी गईयों ने कविताय की होंगी क्या हमने से किसी को भी समाज के किसी प्रॉप्लेम पर समाज के किसी इश्यू पर कविताय करना तुझा है हमारे मुपे तो कविताय यही इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता था या सुन रही दैना तू रो रहा हूं मैं इससे आगे हम जाके देख नहीं सकते सावरतर जी आदर्श इसलिए बनते हैं क्योंकि उस पीन एज में थी उनके मन में बार्मिध्वाउं की दुस्तिती के प्रती एक सम्विदन श सावरकरजी कि जिस कविदन को पारिकsterreich मिला था वो कविता एक नगी दो नगी दस आप 20 फी नगी एक सो दो छंदों की कविता है यानि दो सो चार लाइनों की कविता है यह लिखाई में कब आता है इतना लिख कब सकते हैं जब हम मन से उस बारे में विचार करते हो मैं यह बात अवश्य कहूंगा कि सावर करजी में जो यह जो सामाजिक विशह है या सामाजिक प्रश्न है सामाजिक देखता का अस्कुर्शता निवारण का जो विशह है उस विशह को राष्ट्रिया आपदा माना कर जब वे अंदमान गए यह सत्य है लेकिन यह भी उतना ही सत्य है कि यह बीच उनके मन में पहले से था अंदमान जाकर उन्हें इस बात पर काम करने की और ज्यादा प्रेंदा में अभी अभी मेरे सेशन से पहले सोवन सर ने बहुत ही अच्छी तरीके से अंदमान के बारे में बताया अंदमान के बारे में अगर हम सोचें मैं अभी जब सोवन सर का सेशन चल रहा था मैं गुगल कर रहा था बड़ोधा से अंदमान तक का अंतर है तक्रीबन 3100 किलोमेटर अब बड़ोधा से आपको पहले जाना पड़ता है चिन नहीं चिन नहीं में कोई 1200-1300 या 1700 किलोमेटर ह अंदमान है इतना ज्यादा डिस्टंस जो आज भी हमें बहुत ज्यादा लगता है उन दिनों सावर करजी को जब काला पाणी बेजा गया था तब चिनने के उस पोलकता के उस बंदर पोर्ट के आगे आठ दिनों का सफर तय करना होता था तब कहीं जाकर अंदमान आता है और उस अंदमान में जहां बरबर कैदी रहते थे जहां अंपढ़ कैदी रहते थे जहां चोर डाकू लुटे ले जाने से भी घबराते थे उस अंदमान में जाते हुए सावरकर जी ने दो निरिक्षन किया पहला निरिक्षन तो यह कि यह ऐसी जगे है जहां हिंदुस्थान का सबसे सुसज्य नाविक तल बन सकता है लेकिन सावरकर ने यह सोचा कि यहां हिंदुस्थान का सबसे सुसज्य नाविक तल बन सकता है ये उनकी दूर दर्शिता नहीं दर्शाता, उनकी दूर दर्शिता इसमें है कि सच्मुष महारत ने वहाँ पे अपना नाविकतर बनाया है, ये तो भी पहली बात, दूसरी बात जो अन्दमान जाने के बाद वहाँ की अमानुश, वहाँ की पश्यों से भी बत्तर हालत में रहने के बाद, वहाँ की पीडा सहने के बाद, पीडा जहलने के बाद, सावरकर जब उनकरियों को पढ़ाते थे, उनकरियों को सावरकर सिखाते थे, उनसे बाते करते थे, उनकी बारे में जानते थे, उन्हें कुछ नया समझाते थे, ये सब करते हुए सावरकर ने एक औ संख्या के जिसाब से बहु संख्या हिंदु कह दियों की थी लेकिन उन पर राज करने वाले जो वार्डन से वो एकाद एका दुख्का छोड़के सारे बहिंदु थे कि वैसे तो ये बात किसी और की दिमाग में आने का सवाल भी पाए जाने ही होता कि हम कभी उस नजर्य से देखते ही नहीं लेकिन सावर कर उस चीज का निरिक्ष्या कर रहे थे कि ऐसा क्यूं है आम तोर पर ऐसा होता है कि जहां जिन लोगों की बहु संख्या होती है वहां उ लेकिन अन्डमाम में तो पूरा मामला ही घुटा था जिसकी लाखी ती उसकी तो भैस थी ही नहीं किसी और की ही थी ओन्ड़ा पबो महीन करने यस पहुतों को में बहुत्ता करी थे ऐसा क्यूं मुख सावरकर हुए और सब्सक्रां है रही है और यह जाती बात कहां तक अंदमान के अंदर भाता मैं आपको कुछ लोग जाहते थे वहां इंगन की वर के जहास आते थे हुझाद दिन बर चलने वाला कान होता था इसलिए उन्हें खाना वाना नहीं देते थे बलकि उन कोईलों के साथ कुछ बोरियों में भरके चने भी लाया करते थे तो क्या करना होता जब खाने के लिए चुटी का वब थ होता है तब्लश की बोरियां पुड़ के उन में कुछ चरू खाने के बाद पाँज दस मिन में फिर से जब चुटी खतम हो जाते फिर से अपने काम पर जूट जाना के लिए हुआ कि वोरिया आई खाने की छुटी हुई जो हिंदू कैदी थे यह सावर्गर्जी ने कुद्ध माझी जन्वा ठेप में लिखा है कि पहले दिन जब हुआ वो कैदी जो हिंदू कैदी थे वह भाग भाग के गए उन्हों ने अपने हिस्ते की चने की वोरियों में से चने खाने कर दिये हिंद। केदी आते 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 उनको वक्त लगा तो तब तक उन लो और ने हिंदू कर दिया उससे भी चण्य कने चाने शुरू कर दिये जब हिंदु वहाँ पर पहुछें उन्हों ने रेखा कि अपने चद्टी और दोग खाना तारगे तो एक भी कैदी, एक भी कैदी, उन चने की बोलियों में से चने खाने के लिए आगे नहीं आया, क्यों? ऐसा नहीं कि वो उन से डरते थे, ये बात शक्ति के नहीं थी, ये बात थी, भर लोकी उनके लिए, कि उन्होंने हमारे चनों को चुआ तो चने ब्रश्ट हो गए, अगर तो ब्रश्ट हुये चने हम खाएगे, तो हम भी ब्रश्ट हो जाएगे, उन्होंने भुखा रहना ठीक समझा, लेखिन खाये नहीं थी, ये एक दिन हुआ, दुसरे दिन भी जब उन्हें भुखा रहना पड़ा, तो जाकर उन्होंने अंग्रेस जो अधिकारी थे, उनके पास जाके कम्प्लेंट की अंग्रेज आधिकारियों ने वो देखा सुना और वो हसने लगे उन्होंने भी उनकी बात नहीं माले इसरे दिन में यही वहाँ हो सारे कैदी हिंदू काई के बहुत पखालत है सावरकर जी ने उन्हें एक आइडिया बताई दूसरे दिन जब खाने की छुट्टी हो गई तब जो अहिंदू कैदी थे उनसे पहले ये हिंदू कैदी भार भाग के गए अपने चने खाने शुरू कर दिये कोँछ लोगों ने उन हिंदू कैदीयों की चने की बोरियों से भी चने खाने शुरू कर दिये हुआ हिंदू कैदी आए वो लड़ने लग तब ली गए ह्नू कैदियो ने सावरकर जी की शिखाई बात कुहने इन ही की शब्दों में बतायी, जैसे तुमहारे छुने से चले, हिंदु हो जाते है, वैसे आज हमारे छुने से यह चले हिंदु होते है, बुल ग्लें, वो वार्डन के पास गए, उनके पास बूचा के, इक आदी क्यंचा को संजायी वह आज के विषे के बिलकुल अनुकूल है यह जो हम समझ राख ठार यव्यक्ती का अरिदय होता है इस भूंगे इस तरह के चिंतन और इस तरह की घटनाओं से सावरकर जी का अंदमान का वस्तव्य होने लगा था और इस चिंतन से सावरकर जी ने एक और चीज समझी वो चीज ये थी कि जिस तरह अंदमान में हिंदूओं की बहु संख्या है लेकिन उन पर आकर दुसरे लोग राज करते है क्या यही स्थिति हमारे पूरे देश की नहीं है हमारे देश में भी तो यही है कि कुछ चंग उदारण बारटा सामराज्य जैसे कुछ उदारण अगर छोड़ दे तो पिछले हजार सादों में बाहर के लोग जो संख्या में कम थे वो आते है वो हमसे लड़ाई करते हैं हमको लूपते हैं हमी के उपर राज करते हैं और हम बहुत संख्या होते हुए भी उनका राज सहन करते हैं यह किसलिए हुआ जिस वज़े से अंदवान में ये प्रॉब्लेम हुई है, उसी वज़े से ये प्रॉब्लेम पूरे देश में हुई है, उसका कारण है जातिवार. क्योंकि हिंदू संख्या में कितने ही बड़े हो, कितने ही ज्यादा हो, वो अलग अलग जातियों में बटे हुए है, एक जाती दूसरी जाती के हाथ का खाना पसंद नहीं कर रही, एक जाती दूसरी जाती को छूना पसंद नहीं कर रही, एक जाती दूसरी जाती को इंसान त वो भले ही संख्या में कम हो, वो एतत्रिक होते हैं, इसलिए हम पर राज करते हैं। सावरकर जी ने ये समझा और तब उसके उपर सावरकर जी ने जो अप्रोच लिया वो बहुत ही साइंटिक है। समस्क्र कि बोबन की दी मैं इसली कहता हूं कि सावरकर जी ने इस मिश्यक्र पर काम किया है busy step by step किया पहली step यह की problem क्या है उसके भी पहले यह जो रोग जातीवाद का रोग जिसको लगा है वह patient है कौन ये सावर्दरजी ने समझने की कोशिश की उदारण देखे बताता हूँ कि मानो दो जुर्वा वहिए राम और शाम चलते चलते राम का पैर टूड गया तो डॉक्टर ने बोला कि तुम्हारे पैर प्लास्टर लगवाना पड़ेगा हड़ी तुम्हारी ठीक तरह से बिठान पड़ेगी राम को लगने लगा डर्ड की पहले ही पैर को इतना लगा है डॉक्टर नजा ने क्या कर दें तो जो डॉक्तर के पास गए तब राम ने शाम के कान में धीरे से फुस्पुसा आ रहे हम तो दोनों दिखते हो अगी जैसे है मेरा पैर क्या तुम्हारा पैर क्या टाकटर से तुम प्लास्टर कर वा है ताकि मुझे दर्व न न हो शाम में जाके डॉक्तर से खर कर वाइनधे पुझे बताईए क्या इस से राम का पेर ठीक होगा के डिशन की आइनटिफिकेशन पहले तरबी चाहिए पेशनदी सबसे जडरूरी है सावर्करची ने पहली जो आईक टिविकेशन पी वो यह की कि हिंदू यानि कौन पेजिन भंट्खा सेंद समाज और हिंक को इस का समाज्य यानि कौन इसके वंपर और और है और उसका हूतर उसकी परिपाशा उसकी व्याध्या सावरकर Кто की है वह सबसे अलग है क्यांकि वह सबसे व्यावबहारिक है हिंदू-थर्म की व्याग्ख्या assessments like a Island कि जब कि दून कर दूसमुघ ये जब सावर कर पूछते हैं ये जब सावर कर देखते हैं तब लीगरी अनेकों कायदों में भी हो गया है आना सहेज हो जाता है शावर कर कहते हैं अंधने सिन्ध कुण भूमी का पित्र भूवफ निया भूमिक को clay detta बत लब सिन्दूनदी से लेकर र कовор निसी सागर तक यह भारत की पूरी भूमी है यह भूमी जिसे अपने पुरखों की भूम संग होरье लगे होगा मैं hadho KEP यह obt l neden हारique till possibilisierung क्लॉस को लागू होता है उन कि क्लॉस्स क्लॉस में लिखा है कि यह मैश change art हर उस क्व्यक्ति को लागू होता है जो क्रिश्चन नहीं है जो मुस्लिम नहीं है जो जुद नहीं है जो बाहर से आए अन्य किसी धर्वों के नहीं है, दूसरी हिसाब से देखा जाए, तो ये एक उन लोगों को लागू होता है, जो सावर्तर जी की की गई हिंदुत्व की व्याख्या में आते गए, ये सावर्तर जी की दूरदर्शिता है, अब ये तो हो गया हिंदू को इसका आइडेंटिफिकेशन, लेकिन हिंदू को बीमारी है क्या? हम एक वाक्य में इसका उतर दे सकते हैं कि हिंदू को जो बीमारी है, वो जातिवाद की बीमारी है, लेकिन जातिवाद का मतलब क्या है? ये आज तो किसी ने डिपाइन नहीं किया था, कि जातिवाद है मतलब क् कुछूना रही किसी के साथ मिलकर खाना खाना नहीं वो सब तो ठीक है लेकिन ये है क्या इसके उपर किसी ने मूलगामी स्तर से काम भी नहीं किया था सावरकर जी ने पहली बार जातिवाद क्या है इसके उपर काम किया और सावरकर जी ने इस जातिवाद की समस्या को साथ भ स्वदेशी बेडिया Gurus या स्वार सत्स्वदेशी श्रूंगलाय एट कौं विखतो कपरशी रूंगलाय क्रमान का एक सपर्श बंदी एक जाति अपने दूसरी जाती के लोगों को स्पर्श करना भी पात मांती है, यह है स्पर्शबंदी की बेडु, दूसरी रोटी बंदी, एक साथ खाना नहीं खाना, पाँच मी जो है वो है सिंदू बंदी, सिंदुबंदी मतलब अगर कोई समुद्र लांग के किसी दूसरे देश में जाए तो आने के बाद समुद्र लांग में का पाप करें कि वे उसे प्रायश्चित्त लेना पड़ता है वरना उसे धर्नों प्रश्ट कहा जाता है यह सिंदुबंदी पांचनी छटी जो है वो है що वेदोप्तवन्दी मतलब वेदों के अनुसार कर्मकार्ण करने का अदिकार केव missionary कुछ जातियों तख ही सीवित है बातियों को अदिकार नहीं इससे कहते है वेदोप्तवन्दी और सास्वी जो बंदी है वो है शुद्धी बंदी एक आदमी अगर किसी काराणवाश धर्म छोड़के चला गया वो चाहे कुछ भी हो जाए उसे फिर से धर्म में नहीं लेना यह जो पूप रथा थी इसे सावरकर कहते थे शुद्धी बंदी देकिन इस बारिकी से सावरकर जीने प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन किया और यह जो मैं इतनी देर से बता रादू दूसरे शब्दों में कहा जाए तो यह तो होगे ठीरी आप लोग जो जो स्कूल कॉलेज में जाते हो जो याद है उनको याद होगा ठीरी के पूरे मार की होगे याँ प्रडिकल करने की जरूरत आन पड़ी की प्राक्टिकल करने का आवसर सावर कर जी को मिला रतनागीड़ी के और सत्रेंवावास में अकि जप रतनागीडीमें 1924 से लेकर 1937 साल थक स्थनवत्वर सकते उनकी उपर कई तरह की पावंधिया लगी थी, उन में से एक पावंधिया यह भी थी कि आप किसी भी तरह से राज़कारण ने या किसी भी तरह से राजणीलीञी में हिस्सा हही ले सकते उसकाल का सावर करजी ने उप्योपिया अप वो आज से सौ साल पहले की बात है, सौ साल पहले का महारक्तर का एक छोटा सा कस्वा रपना गिरी, जो सौ साल पहले रूढी प्रियता से भरा था, सनापनियों से भरा था, उस सनापनियों से भरे जिले में सावर कर जी, उनी के विरुद्ध जाकर जाती वाद को नश्ट करने की बात कर रहे थे, एक तरफ तो सधियों से चली आ रहे हैं, जो सधियों से सैकलों से चली आ रहे हैं और सारे के सारे लोग उसे मानते हैं, दूसरी तरफ एक ऐसा इंसान है, जो इंसान आज से 10-12 साल पहले तक कैद खाने में रहा है, जिसे लोगों से गुलने मिलने की आदत पूरी छूट चुकी है, वो आदमी जो कारागार में रहा है, उससे पहले वो 2-3 सालों तक पश्चिमी देश में रहा है, ऐसा आदमी जिस से जीना छोड़के जाने की पाबंती है, ऐसा आदमी जो दूर से भी, कितनी भी दूर से ही क्यों न हो, वो आदमी राजनीती में हिस्सा नहीं ले सकता, ऐसा आदमी सदियों से चली आ रहे है, रूड़ी प्रियता के ऊपर खंदा करने के लिए तयार है, और सावरकर्जी पतिष्टित थे, सावरकर्जी को लोग मानते थे, सावरकर्जी को लोग सुनना चाहते थे, सावरकर्जी को लोग अने को कारियोक्रमों में बुलाते थे, कभी कोई वहतिकत कारियोक्रम रहता था, कभी कोई सामाजिक कारियोक्रम रहता था, सावरकर्जी हर जगे पे जात जाकर जम उड़े भाशन करने को कढ़ा जाता तब सावरकरजी जाती बाद की समस्या के उपर बोलने लगते। पहरे तो कोई सुनता भी नहीं था, क्यों सुनें, कि जो हमने सदियों तब किया है, जिसके बारे में हमने कभी सोचा भी नहीं, वो अगर कोई हमें बता रहा है, हम क्यों मान लें, लेकिन फिर भी सावरकरजी ने बोलना नहीं चोड़ा, ये तो गुवा एक मोर्चा. दूसरा मोर्चा सावरकरजी ने खोला, वो ये कि सावरकरजी ने अनेकों नियतकालिकों में लेक और निबंध लिखने की, एक पूरी की पूरी शुरूंखला ही शुरू की, और उन सारे के सारे लेकों का निबंधों का विशर यहीं था, कि जाती वात से समाश्का किस तरह से से नुक्सान होता है सावरकर जी का मानना बहुत ही सरल था कि आज अंग्रेज हम पर हुकूमत कर रहे है कर परसों चले भी जाएंगे लेकिन अगर वो चले भी गए तो क्या परक पड़ता है अगर हम एक दूसरे के बीतर बटे रहे हम जाती बात के बीतर बटे रहे तो आज लेखने लगे अपने लेखों में लिखने लगे अपने भाशनों में बताने लगे और तीसरा जो मोल्चा सावरकर जी ने खोला वो बहुत ही उस उन दिनों में बहुत ही ग्रांतिकारी तरह था मैं ग्रांतिकारी इसलिए कहता हूँ क्योंकि वो जो मोल्चा था वो उसके परेणाम हम अलग करें से आज देख रहे हैं मेरी अभी कुछ देर पहले योगेश जी से बात हो रही थी वो कह रहे थे कि फिल्मों में जो वामपंती विचालदारा है उस विचालदारा ने फिल्मों में बड़ी ही बारिकी से अपनी अपनी विचालदारा फिल्मों में बोई और उसके आज उसके पेड़ निकल आया है इसलिए आज इतना बड़ा संदर्ज फिल्मों के मैंदान में दिखाई बढ़ रहा है। सावरकरजी ने किसी भी वांपंथी के दिमाज में ये बात आने से पूर्व ये बात की थी कि जातिवाद को अगर नश्ट करना है तो जातिवाद कितना बड़ा असुरग है ये बात पॉपियूलर मीडिया तक ले जानी चाहिए थी और सावरकरजी ने वही किया। उन दिनों पॉपिलर मीडिया क्या था नाटक ते सावरकरजी ने जातिवाद के इश्यू के उपर नाटक लिखे। सावरकर जी ने कथाए लिखी सावरकर जी ने उसके उपर उपन्यास भी लिखे जितने हो सके उतने मनोरंजन के माध्यम से सावरकर जी जातिवाद की इस जातिवाद के संकट के बारे में लोगों को बता रहे थे सावरकरजी लोगों को उजागर जागरित करने का प्रयत्न कर रहे थे इसका सिर्फ एक ही हश्रग हुआ कि कुछ लोग कि चलो वो अगर बोलते हैं तो सही बोलते होगे कि हां इतना बड़ा आदमी कह रहा है तो गलत थोड़ी होगा ऐसा करके धीरे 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 लोग मानने लगे लेकिन सावरकरजी जानते थे कि लोग जिस तरह से मान रहे हैं, वो मानना temporary है temporary है क्योंकि आज सुगर से हम सावरकरजी के बारे में सुनते समझते जानते आए है अभी बीच में एक सत्र में हम लोगों ने बड़ी गरम चोशी के साथ चर्चा भी की कि हम सावरगर जी के बारे में क्या और कैसे कर सकते हैं लेकिन मैं आपको बताता हूँ शायद कड़वा लगी इस मंच से लेकिन सत्य बताना करतव के है आज से दो-तीन दिनों के बाद जब हम अपने अपने घर चले जाएंगे जब हम अपने अपनी रोजमादरा की पर काम नहीं दरेगा या शायद इकका दुक्ता लोग ही काम करें यह एक मौब साइकोरोजी है यह लोगों की साइकोरोजी है कि एक साथ जब आते हैं तब उन्हें एक विशे योग्य लगता है लेकिन जब वो बढ़ जाते हैं अपनी अपनी जिन्दगी में चले जाते है तब वही विशे उन्हें सेकंडरी लगने लगता है यह बात सावर कर भी जानते थे कि मैं इतने लेंग लिखता हूँ मैं इतने भाशन देता हूँ मैं इतने तरह से बोलता हूँ समझाता हूँ लोग उनको अच्छा भी लगने लगा है लोगो मानने भी लगे है लेकिन इ प्राक्टिकालिटी के एक स्टेप और आगे जाना होगा ऐसी कोई चीज डूण के निकाल दी होगी जो सारे लोगों को एक साथ जोड़ती है जिस पर अगर काम करें तो लोग खुद पर खुद आगे आकर काम करने को तयार हो सकते हैं और सावरतर जी ने विचार मन्थन के ब होना आज की बात नहीं नहीं है यह कई सालों से चला आ रहा है सावरतर जी ने लोगों की इसी आस्था का एक अच्छे कार्या में सदूपयोग करने की सोची और वो यह थी कि मुझे दुर्भग के वश वड़ोदरा का तो पता नहीं लेकिन हमारे महाराष्ट्रों में एक जो सबसे बड़ा त्योहार होता है सबसे बड़ा उखसव होता है वो होता है गनेश उत्सव गनेश की का लोग डेढ़ दिन पाच दिन साथ दिन या कहीं दस दिनों के लिए भी गनेश जी को अपने घर में सथापित करते हैं और घर ही क्या लोग सारवजनिक रूप से करते हैं समाज का इकठा ना इस उत्सव से होता है यह गनेश उत्सव का स्कुरूप भी उन दिनों अलग भले गनेश उत्सव सारवरकर्जी के पहले से था लेकिन उस सावजनिक होने में भी एक प्रॉब्लेम ये थी कि जो पंडाल लगते थे वो अलग अलग जातियों के लगते थे 1929 की बात है 1929 की सितम पर में रतनागीरी के रतनागीरी में प्लेग का प्रादुर्भाव हुआ था इसलिए सावरकर जी स्पेशल पर्मिशन निकलकर नासिक चले गए थे नासिक में उन्ती दों गनेशोटसव चल रहा था गनेशोटसव का जब गनेश जी का विसरजन का समय आया तब एक विवात उपस्कित हुआ कि विसरजन की शोभा यात्रा में अगर भाग में किस पंडा सावरकर जी इतने बड़े क्रांतिकारी इतने बड़े नेता है ऐसा सोचके सारे लोग सावरकर जी के पास आये सावरकर जी ने एक जट्के में उन्हें उत्तर दे दिया अगर किसी पंडाल को अगर भाग में रखना ही है अगर किसी पंडाल को पतंस्थान देना ही है तो अ यही चीज सावरकर जी ने अगले सावरकर जी के ही कार्यों की वजह से उस साल रत्नागिरी में पहले से कहीं ज्यादा दरीतों के पंडाल लगने लगे और एक जगे तो सावरकर जी खुद भाशन देने भी चले गए उन दिनों की हिसाब से अगर देखा जाए तो अपूर व दलितों के पंडाल में जाता है और दलितों के पंडाल में भाशन देता है, सावरकर जी उस भाशन में कहते है, उसके उन दिनों आई हुई, पेपर की कटिंग्स वगेरा भी उपलब्द है, पेपर की निउस वगेरा भी उपलब्द है, सावरकर जी ने भाशन दिया, सावरक मेरी याप्रेत यात्रा को मेरी शवयात्रा को यदि केवल मेरी जाती के लोग नहीं बरकि सारी जातियों के लोग मिलकर कांधा देंगे तभी मेरी आत्मा को सद्यती मिलेगी जो रोने लगे जो ये सुन रहे थे वोड़ों रोने लगे कि कोई हमें से अलग जाती का इनसान आकर हमसे ये बोलता है क्योंकि उन दिनों जो परिस्पिती थी वो आज से कहीं ज्यादा विशम थी सावरकर्जी जब सवर्णों को समझाने के लिए जाते थे कि आप अस्पुर्शता का छोड़ दीजे सावरकर्जी का समझाना बड़ा ही अनुप्यत तरह का था सावर कर जी सवर्णों के पास जाते थे और उनसे दुहाई देकर बोलते थे कि आप लोग यानि सवर्ण आप लोग घर में कुटे बिल्ली वगेरा पशू रखते हो पालते हो वो पशू कभी-कभी हमारे घर की रसुई तक चला जाता है रसुई तक हाने के बाद हम उसे भठकारते नहीं है हम उस पशू को प्रेण से अपने पास रखते हैं कभी-कभी हमारी खाली में खाना किलाते हैं लेकिन वही आप लोग जीते जाते हाड मांस के इंसान की परच्छाई से भी गबराते हैं। आप लोग वशु को अपने अपने से प्रेव पुर्वक अपने पास बुला के रख लेते हैं। लेकिन जीते जाते हाड मांस के इंसान से भी गबराते हैं। आप उस इंसान को अपना अपना धर्म का भाई माननों तो दूर आप उस इंसान को इंसान तक नहीं मानते और वही आप लोग तो जब वो ही वो इंसान आपके इस दुर्वेवहार की वज़े से आपके इस अमानुश व्यवहार की वज़ेSO अगर धर्म परिवर्ततर करके किसी दूसरे धर्मे चला जाता है उसी को उसी इνसान को जिसका कल तक आपको परचाई भी पाक लगती थी उसी इंसान को आप गले से लगाते हैं, मेरा भाई बोलते हैं, ये कहां का निया है। एक तरफ सावरकरजी सवरनों से इस तरह की बात करते थे, दलितों से अस्प्रुषों से वो और अलग तरह की बात करते थे, एक तो सबसे बड़ी प्राब्लम ये थी, कि दलित उनको मिलें के कहा थे। उन दिनों अस्प्रुषों की अलग अलग बस्तिया हुती थी। सावरकरजी उन बस्तियों में जाते, उनको कुकार के बाहर बुलाथे, वोह री आने को तयार नहीं होता, सावरकरजी पूछते, उनके साथ ही पूछते, अरे रामा घर में हो ग्या? अंदर से आवाज आती थी रामा घर में नहीं है आवाज देने वारा पुद रामा होता है इस तरह की लोगों की अंदर खुठा बैड़ गई थी क्योंकि जैसे सवर्णों को लगता था कि जाती बाद हमारा अधिकार है उसी तरह से सदियों से चले आ रही है इस दुर्वय वहार की वज़े से अस्पुष्यों को भी लगने लगा था कि जो हमारे साथ होता आ रहा है वही धर्म है और जब किसी को अपने शुरूंखला भी प्रिय लगने लगती है दो वह शुरूंखला तोडने वाला उसे दुश्मन लगने लगता है तावर कर जी नियुन्हे भिर भी समझाते है कोशिच करते समझाने का प्रयप्न न करते हैς सावरकर जी ने इसके लिए एक बहुत जी अनुखा हर ढून के निकाथा था सावरकर जी के ऊपर सावरकर जी का जो सामाजिक कारिया है उसके ऊपर एक बहुत जी अच्छा ग्रंथ है जिसके लेकर सज्जन वो ग्रस्त है उनका नाम है शेश्राव मोरे यह सच्जन अपने कुछ ग्रंथ में जिसका नाम है सावर करांचा सावाजिक करांथी से अंतरंग उस ग्रंथ में लिखते हैं कि सावर करजी ने किस समस्या पर क्या हर ढून के निकाला था सावरकर जी ने ये हर दून के निकाला था कि सावरकर जी अपने दोस्तों के अनुयायों के साथ वहाँ पे जाते और किसी को भी नहीं पुकारते बल्कि वहाँ जाकर पुद भजन गाने शुरू कर देते और भजल कितं ऐसी चीज है जो सामनिे हिंदू को प्रिय रहती है तुकुर कहीं कि और किर्कोव से देखने के वाले खीवाड़व से ज båखनी लगते एक दिन ये सिलसिला चलता, दो दिन ये सिलसिला चलता, तीन दिन ये सिलसिला चलता, ऐसा रोज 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 ये सिलसिला चलते हुए, कभी एक दिन ऐसा भी आता था, कि कोई किवाड कोल कर आगे आता था, वजन सुनने बैठ जाता था, एक के दो लोग होते जाते दो के तीन चार दस और सारे के सारे आकर बजन सुनते बजन होने के बाद सावरतर जी उन्हें धाड़स बन दाते थे ये जो घड़ी है ये घड़ी अपना अधिकार पाने की घड़ी है इस अधिकार पाने की घड़ी में पीछे मत पटो अधिकार पाने की घड़ी में पीछे मत मुड़ो अगर कोई तुम पे दबावड आता है कही कही अगर तुम रस्ते से चलते चलके चलके आ रहे हो और कोई सवर्ण सामने से आता है और वो तुमके दवाड आता है कि मैं इस रास्ते से गुजर रहा हूँ, इसलिए तुम रास्ता बदलो, तो आप लोग अपने अंदर धैर यह उत्पन न करो, कि उसे जवाद दे सको, यह रास्ता कोई तुम्हारे बाद की जागियर में दे आप लोग अपने अंदर यह धैर यह उत्पन में करो, संगर्श करो, सीखो, हाँ, लेकिन कभी अपने माता, पिता, गुरुजर, भगवान या अपने वंश को कभी भी किसी के सामने नीचा मत समझो, अपने व्यावसाय को कभी नीचा मत समझो, उल्टे उसमें और सुधार करो, खुद स्वच्छ रहो, गयवसाय स्वच्छ करो, और गयवसाय में सुधार करो, इसी की वज़य से तुम आगे चल के प्रगतिक कर सकते हो। और सावरकर उन्हें एक और बात बताते थे जो कम ही लोग उन्हें बताते होंगे, सावरकर उनसे कहते थे, मैं एक उदारण देखे समझाता हूँ, एक दिन सावरकर जी को एक सज्जन ने, जो खुद अस्पुरुष्वस हमार से थे, उन सज्जन ने सावरकर जी को बुलाया कि मेरे यहां मैंने पूजा रखी है आप अस्कुरुष्रम के साथ मिलते गुलते हैं क्या आप हमारी पूजा में शामिल होंगे सावरकर जी ने बोला हाँ क्यों नहीं मैं बड़े आनंद के साथ शामिल होंगा लेकिन सावरकर जी ने शर्ट रखी मैं शामिर होंगा लेकिन मेरे साथ मैं इन दो लोगों को भी लाऊंगा उन दो लोगों के नाम सुनकर वो जो सच्जन थे वो अच्छानल से सपका गए नहीं उन्हें कैसे ला सकते हो वो आटमी थोड़ा जिच्की चाहके बोला नहीं हमसे भी निचली जाति है ना सावरकर जी ने उन्हें जो उत्तर गिया वही सावरकर जी सभी जातियों को समझा देते कि अपने से उची जात के लोगों ने आपके साथ ऐसा दुर व्यवहार नहीं करना चाहिए, ऐसा अगर तुम मानते हो, तो अपने से सो कॉर्ड निचली जाती के लोगों के साथ, तुम भी तो वैसा व्यवहार मत करो, इस सावरकर जी बड़ी की प्राक्टिकालिटी से बता दलितों का, अस्पुरुष्यों का एकत्रित आना बढ़ता गया, अब बारी थी, उससे भी अगली स्टेप लेने, और वो अगली स्टेप लेने का आउसर उन्हें एक कार्यक्रम में विदा, कार्यक्रम ऐसा था, कि एक सच्जन ने, उनका नाम था महादेव लक्ष्मन गु उस मंदिर में हनुमान जी की प्राण प्रतिष्ठापना करने की लिए, उस कार्यक्रम के लिए, वे सावरकर जी को आमंत्रित करने के लिए आये थे, सावरकर जी, एक एक बात यहाँ पर बताने बहुत जरूरी है, कि देखी, वो जो महादेव लक्ष्मन गुरव है, वे सा ठापना के कार्यक्रम के लिए, जह कर लिए आमंत्रित कर रहे है.. और सावरकर जी का चरित्र अगर हम बारकाई से देखे पड़े, सोचे, समजे.. तो सावरकर जी किसी भी तरह के करनमकान के बिल्पूल विरुद् जथे.. तो सावरकर जी को क्या करना चाहिए था? जाना चाहिए था या नहीं जाना चाहिए था? देखिए आज कल के अगर कोई बुद्धी जी भी होते है तो वो उस महादय रश्मन गुराव को ही समझाते ही है क्या हनमान वगेरा तुम लगा के रखा है यह ऐसा कोई होता नहीं मिश्वासी नहीं रखता कुम भी मत तो मैं खुट नहीं आओंगा तुम को भी नहीं करने दूंगा वेकिन सावरकर गुद्धी वादी थे आज कल के तरह नहीं हुए थे वो इसके वो लोगों की श्रद्धा का आदर करना भी जानते थे और अपिना केवल आदर करना जानते थे सावरकर जी उन श्रद्धा का सदूपयोग करना भी जानते थे क्योंकि उस महादेव लक्ष्मन गुरव को सावरकर जी ने बताया तप्रुष्यंग को बोजन में लाए लेकिन मेनी और उक निये इससलि Ot Brock मंदिर का जो प्रदैंट क सीना का मार्ग हो वो मार्ग तुम्हें दलितों के युदNew ऌ goshink statement देरिख द writes नहीं कि वो मंदिर के प्रक्रदैंट को जन्दों के साहिए करने के लिए को साफ ही साथ चाहे कुछ और हो चाहे कुछ क्रमकान न भी मानते हो लेकिन लेकिन इस चीज का अगर देश के लिए, इस चीज का अगर समाज के लिए कोई सदूपयोग हो सकता है, तो वो करने में सावर कर कभी पीछे नहीं कटते हैं, एक और उदारण इस चीज का मैं आपको देना चाहता हूँ, महाराश्ट्र में स्त्रिया हल्दी कुंकुं का समारो करती है, यह पर जो मराटी लोग होंगे, शायद समझ पाए, मुझे नहीं बता यह गुजरात में होता है या नहीं, लेकिन महाराश्ट्र में स्त्रिया हल्दी कुंकुं का समारो करती है, उन दिनों स्त्रिया एकत्रिक होती है, एक दूसरे को हल्दी कुंकुं लगाती है, वेट वस्तुओं का आदान प्रदान होता है, एक तरह से स्त्रियों के लिए वुढने मिरने का यह आउसर होता है। सावरकर जी कुछ तो कर्मकार नहीं मानते थे, लेकिन सावरकर जी की पत्मी तो मानती थी ना। उन्होंने सावरकर जी से कहा, जब वे रत्नागीरी में ही रह रहे थे, उन्हीं दिनों की यह बात है, उन्होंने सावरकर जी से कहा कि मुझे हल्दी कुंकुं का कारेक्रम करना है, मैं करू क्या, सावरकर जी ने एक जख्ये में हामी भर दी, लेकिन उनसे कहा, तुम कारेक्र आवश्य करो लेकिन कारेक्रम में हल्दी कुंकूं के कारेक्रम में अस्पुरुष्य स्थियों को भी गुदा कितनी हर तरह की बारीक बारीक चीजों में सावरकरजी कारिय करने की और कारिय आगे लेने की संदिय वह मौका अवसर घूनते रहेते सावरकरजी ने जो महादेर रक्ष्मन गुरव के मामले में किया वही बात सावरकरजी ने एक और प्रकरण में भी की है उन सज्जन का नाम था भागोजी सेट की यह एक बड़े ही धनवान आदियु थे खुद बहुत ही बड़े शिवभक्त भी थे उन्होंने जब शिवजी के मंदिर में जाना चाहा तब उनकी जाती उनके आड़े आगे उन्हें शिवजी के मंदिर में प्रवेश नहीं मिला धन्वान ते दणी थे, इसलिए उन्होंने कुद का पर्सनल शिव मंदिर बन वा दियुए लिए में सावरकर्जी को बहुत मानते थे भगो जिसे सपीर, इसलिए उन्होंने सावरकर्जी को जम ये बात बताई cotT जी ने उन्हें उत्तर दिया कि सेड़ जी आप धनवार है आप अमीर है आप धनी है इसके जब आपको किसी ने शिवालय में जाने नहीं दिया आपने खुद का परस्टर मंदिर बनवा दिया लेकिन जरा उन लोगों के बारे में सोचें जो शीवभक्त तो है लेकिन उनकी ज कारे में जरा सोची वे लोग करें तो क्या करें और सावरकर जी की ये बात सुनके भागोजी से कीर जी की दिमाग में एक प्रकाश कौन था सावरकर जी की प्रेना से उन्होंने आगे एक मंदिर जो निर्माण किया आप अगर कभी रत्नागिली में गए तो रत्नागिली मे कि कोई भी व्यक्ति का हो किसी भी पंत का को कोई भी व्यक्ति अगर वोग उस बढीत्पावन की मुंती पर उस धर्म पे उस वादन पे शलदा रखने वाला हो सब्सें का दिर्वेक्षमन से और स्वच्छ शरीद से किसी भी चाहिए के व्यक्ति को उस मंदिर में आने की कुली छूप थी ये मंदिर जब बनवान रेते इस मंदिर की जब प्राणपतिष्ठा हो रही थी भागोजी सेच चाहते ते लें कि इस मंदिर की प्राणपतिष्ठा वेदोपत तरह से हो वेदोप्त तरीके से हो स 묶ी इस के व्राहिवन को फट्रम निखला है उसकी हमें वेदोप्त तरीके से प्रान-क्रणिश्था कर दीजैंगतौे वहाँ से आए बहुत बड़ाकर का आयोजन भी हुआ धा और वो जो काशी के पंडित थे हैं पोके पर वेदोक्त तरह से प्रान प्रदिष्ठा करने के लिए मुख कर गए पलड़ गए देखियो किस तरह की ये दूविधा हो गई है कि कारेक्रम तो है लेकिन वो वेदोक्त पद्ददी से करना नहीं चाहते हैं कि तुमारी जाती को वेदोक्त का अधिकार भी नहीं है हम ज्यादा से ज्यादा पुरानक्त तरीके से प्राण प्रदिष्ठा करेंगे सावरकर जी को सारे लोग समझाने लगे खुद भागोजी से कीर समझाने लगे वहां पे कुर्त कोटिंग के डॉकर शंकराचारी अभी वह भी समझाने लगे कि चलो मुहरत पीता जा रहा है कुरान अक्त तो क्या फर्क पड़ता है कुरान अक्त पत्तती से ही प्राण प्रदिष्ठा होने तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता सावरकर जी ने सभी की बाते सुनी और वे भागोजी सेट की तरफ बुड़े उन्हें कहा कि भागोजी सेट मंदिर आपके पैसे से बना है मंदिर के मालिक हाथ है धनी आपक है इसलिए जो आप चाते है वही होगा लेकिन मेरे बस एक प्रश्न का उतर दीजिए यह मंदिर सारे की सारी जल जात्यों के लिए खुला कर रहे है यह मंदिर रहत कुरारी जो शुम्कला वह वकर तोड़ने के लिए हम पारा रहे है उभ मजे एक परश्न का उतर दीजिए आगर पुरारी प्रताव के तोड़ने के निए उन्हाओक हर्णके करत कुण कि city Magnum या को मुँख पुरानी प्रथा छोड़ी है या मुझे छोड़ दीजिए। लेकिन अगर आप मुझे नहीं छोड़ते तो इस मंदिर की वेदोप्त करें से कैसे परदिश्ठापना करवानी है वो दावित को मेरा। कर में है आपने वो पत्रपड़ा, आपने उस पत्र को मिलने के बाद ही यहाँ आना कबूर किया, और आप यहाँ आके पलड़ रहे हैं यहाँ आके मुखर रहे है, आपको क्या लगता है कि अगर आप पलड़ गए तो क्या हम हमारेवड़ों की प्रदिश्ठापना नहीं कर स सकता है और दूसरी कोई जाती का वेक्टी पुरोवित नहीं बन सकता इस वेक्ट बात में यकीन नहीं रखता अगर आप वेदोब्त पद्दती से प्रतिश्ठापना करना नहीं चाहते तो कोई बात में मत कीजिए मैं और यहां पे जहां पे इकठा हुए सारे जर्जातियों उसके लोग्त हमारे अनंत तक मूर्थी को मपाएंगे और हग्वाल की जैय बोलके उसकी प्रतिश्ठापना कर देंगे वहीं होगा हमारा विधी और उस प्रदिश्ठापना करते वर हम लोग हमारे अनंत जिवाउं से जब हिंदु धर्म की जै की जैजय का करेंगे जैगान गाएंगे वही होंगे हमारे वेद भोष और फिर भी अगर तुम्हें चाहते हैं कि इसका शास्त्रार्थ क्या है तो भावों ही विद्यते देवा ऐसा हमानते हैं वही होंगे हमारे शास्त्रार तब आपको नहीं करने हैं प्रदिश्ठापना मत कीजिए सावरकर जी का प्रोध ऐसा पूठ पढ़ने के बाद वो विद्वान तो नहीं आगे आए लेकिन एक दूसरी व्यक्ति आगे आए पूठा नाम था वेद शास्त्र संपन में गणेश शास्त्री वोडर जो मसूरकर महाराज के शिश्य थे उन्होंने पतित्पावन मंदिर क की प्रतिष्ठतापना की और जैसा सावर कर चाबते थे वेदोगत बद्धती से भी कि तत्थों की लड़ाई है यह विश्यारों की लडाई है अगर पूरांई प्रताय कोड़नी तो पुरानी प्रथाओं का जबरन विरोध करकी वो तोड़ी है लेकिन वो तोड़ते हुए सावरकर जी ने कभी किसी को दुखाया नहीं है बल्कि उन्होंने लोगों को जोड़ना भी चाहा है और जोड़ने की जो सबसे बड़ी बात होती है वो बात होती है भोजन मतलब क्या मतलब यह कि हम किसी व्यक्ति को अपना नस्दी की मित्रकव मानने लगते हैं जब हम उसके साथ भोजन करने के लिए तयार होते हैं जब हम उसके साथ एक खाली में खाना खाते वरे में नहीं हिच्टी जाते हैं सावर動画 टरी यह बात सहब होजन करने की जो बात वह बात सावर टरृची के मन में को फिट थी कि हमें एक साथ चार्थियों को एक साथ खाना खाना है तभी ये सारी जातिया एक साथ घुल मिल सखेगी ये ये सिर्फ कर दिया ते और कहा कि इस दिल सारी के सारी जातियों के इतने इतने लोग घुप उख साथ खाना खांगे और उसके बाद कोई हम उन लोगों में से कोई भी आदमी किसी भी तरह के भोजन के बारे में चुआ जूत नहीं मानेगा। सावरकर जी ने जब ऐसा भोशित कर दिया तब हड़तों मच गया, खलबली मच गई, न किवल सनातनियों के खेवे में, उनके खेवे में खलबली मचनी ही थी, सुधारोकों के खेवे में भी खलबली मच गई, कि मिलना जुलना और भजन गाला तो ठीके लिए कि उनके साथ खाना खाए। हाँ, सुधारोकों को भी ऐसे ही लगता था कुछ-कुछ मामलोब है। आपको जानके आश्चरिय होगा, मैंने कहा ना कि सावरकर जी जाते थे असकुरुष्टों की बस्ती में बजन गाते थे उनके साथ उनके साथ ही काते थे, जब वो लोग वापिस अपने अपने घर जाते थे, तो उनमें से कई लोगों के घर में जब तक वे बाहरस्नान नहीं करते अंदर आने को मनाई थी, क्योंकि वे धर्मब्रश्टम होगे थे, इस तरह के संदर्श के बाद सावरकर जी ये सावरकर जी ने एक दिन नियत किया, उस दिन में किस-किस जगे पे सावरोजन होगा, ऐसा भी उन्होंने कह दिया, लेकिन प्रॉब्लम तब हुई, जब उस सावरोजन के लिए कोई जगे ही नहीं मिल रही थी, आये एक से पुछा दूसरेसे पूछा तिसरेसे पूछा कोई भी करने को तयार नहीं था, तब करी चाटके एक रत्नागीरी में, गली में इक नाट्ट्यगुर्व उसका नाम है, खातुवन लोगों का नाट्ट्यगुर्वर, जिसे केहते हैं जपात से नाट्यगुर्वर वो नाटकमुरूह नहीं लेया उस नाटकमुरूह में घोजन की विवस्था करने जगे लगे भी नहीं बलाता। जैसे जैसे खाना भी नहीं लगे खाना पका लोगों ने जगे अधालीहा दूकर थांम्ली दूकित का का पका बड़ी from ड打 कि हमने रुशित तो कर दिया खाना भी बना दिया जैसे तैसे लोगों को बिठाने की व्यवस्था भी कर दी लेकिन अगर लोग ही नहीं आए तो क्या तो यह प्रश्ण सावरकरजी के जीवन में इससे पहले भी एक बार आया था जब लोगमाने तिलग ने महामित्याले में यह सावरकरजी से कहा था कि तुम कहतो रहे हो कि विदेशी कपड़ों की होली दहन करनी चाहिए लेकिन तुम तो कॉलेज जाने वाले यूवक को तुम क्या करोगे तुम तुम तुमारे आवर दोशार दोस्तों की कपड़े लेकर आवगे और को नोगे हो गया होली अगर तुम सच मे विडेशी कपणों की अपोड़ी करना चाहते हो, तो बडे शतर्ब पे करनी होगा। सावर्तर जी ने तिलत से कूछा था। कि बडे सतर्ब मतलब कितने बड़े सतर्ब मकारे आप चाहते है। और ओली के दिल उस यूवग ने सचमुष एक पूरी की पूरी बैलगाड़ी बरके कपड़े तिरग जी के सामने उपस्तित कर दिये थे सावरकरजी के सामने वैसा ही प्रश्ण इस सहबोज़क के मामने में भी उपस्तित था की लोग कैसे आएंगे लेकिन सावरकरजी के प्रशाथ जो बाइससाल की उमर में जो उन्ह Опस्ति किया था उसी तरह का प्रचार उसी तरह का चक्रवाती प्रचार सावर्करजी ने उससे दुगनी उमर में भी किया और पहले सह बोजन में जहां एक साथ बोजन करना भी जिन दिनों पाक माना जाता था उन दिनों के पहले सह बोजन के कारेक्रम में इतने लोग आए कि उन में से कहीं लोग खाना न मिलने की वज़े से वापस लोड़ गए अगले कुछ दिनों में फिर से एक सहबोजन का कारेप्राम उन लोगों के लिए भी करना पड़ा ये है सावरतर जी के प्रचात तंत्र की येशस्विता इस मटना था जब हम जो जूटा फेक देते हैं क्हाना वह xume में पका हुआ खाना ओगर जुटा अगर रिमे YouTube इस देख तो एक दख्रू mm वहां से मना कर देए कि अब भिकर हुए तो क्या हमारा धर्म बरश्ट हो जाएगा एक जमाना सावरकर्जी की वज़े से यह भी आया लोगों को बैटने के लिए जर्गें गम बढ़ने लगी सावरकर्जी ने जो सवर्भोजन की मामले में किया वही सावरकर्जी ने दलित हुए विद्यार्थियों को एक साथ सवर्ण विद्यार्थियों के साथ बिखाने के मामले में भी किया वही सावरकर्जी ने अन्यकों मामलों में भी किया आपको कुछ घटनाए बताता मैं अप पर सावरकर जी को एक बार एक जग्या पर एक कारेकर पर निमत्रण मिला भोजन का कारेकर था और सावरकर जी को जब जिस जब जिन लोगों ने बुलाया था उन्होंने सावरकर जी ने वहाँ जाते हुए देखा कि सारे लोगों की फंक्तिया खाना खा रही है लेकिन सावरक सावरकर जी के बैत्री की व्यवस्ता की गई थी, चांदी की थारी थी, उसमें अगरमत्या जल रही थी, बहुत ही ठाट माट किया हुआ था, लेकिन सावरकर जी उसके पीछे का कारण समझ गए, वो जज्मान जो थे, वो सावरकर जी को अन्य पंक्तियों के साथ बिठाना न इसा क्यों नहीं करते हैं, अन्य जो अस्कृष्य भाई है, अन्य जो दरिद भाई है, उन्हें भी बुलाई है, उनकी भी एक पंक्ति बनवाई है, उस पंक्ति के साथ मुझे खाना देजी है, किस तरह का त्यार है, हम सोचिये, कि सहभ भूचन होने के बाद जो धालिया, वो थालिया उठाने तब को कोई आगे नहीं आता था, ऐसा भी एक जमाना था, और वो थालिया उठाने के लिए जब कोई आगे नहीं आता था, तब ये लंडब में पढ़ा लिखा बैरिस्टर, जो चाहता था, जो चाहता तो लाखों रुपए कमा सकता था, जो चाहता त सोने की सेज में सोच सकता था वो बैलिस्टर आगे आता था और लोगों की जूती तालिया उतार करता इस तरहें के संगर्श से सावर्टर जी ने सावाजी अरीक्ता और यह पाथ हमेश्या से आसान नहीं रगिए कई कई पार संगर्श का वीद पर प्रशन आया एक माश्य कहने लगे की सभवजब कोन करता है सभवजब करने से याइं एक दूसरे के मुँए ठूखने से क्या प तुक्तर भी दिया था आप लोग जब ब्राह्मन भोश कराते हैं तो क्या है दूसरे के मुँँ में थूपते हैं एक प्रॉब्लम तो बहुत ही अठपटा सा आगया सावरकर जी के सहकार थे उनका नाम था निमय इन दिमय जी की बेटी का व्याव होने वाला था बेटी के होने वाले ससुरान वालों को जब पता चला कि यह जो निमय जी है यह सावरकर जी के साथ काम करते हैं धलितों के करते लोगोंने संझाने के विए तो उन्होंने काаг कि विवा सिर्फ एक शर्ठ पे हो सकता है कौन्सी शर्ठ वो यह कि लिमय जी को सभब होज्ड़ करने के लिए प्रायष्चित लेना हो गया निमय weg तो करने के लिए विल्कुल भी टर्यापन थे सावरकर जी के पास जब मामला आया तब सावर करें और ते के सब्रस्वार्ण बिए पे चाहीए ना कि रिमएजी जलिदों के साथ खाना काते हैं तब साथ तरह GET रिमेज बहुंडे लेकिन अधर शुसर्फ सिर्फ भीवास प्राइश चित लिया बेटी का व्याव हुआ लिमेजी फिर से एक बार आस्कुरुष्य भाईयों के साथ खाना खाने के लिए चले गए इसे कहते हैं व्यवहारवाद सावरकरजी तत्व निष्ठ थे लेकिन तत्व के उपर इस तरह से अड़े नहीं रहते थे कि पूरा का पूरा तत्व ही रश्क हो जाए सावरकरजी मध्यम मार्ग अप्टिमिजम निकालने की कोशिश करते थे और फिर से उस तत्व की ओर अग्रेसर होने लगते थे और कितन सिर्ट निकालके दिया थे मिवर्टल इुएं धिनों और और वह भी सिनय ये जाना होता था नेकिन सावरकरजी ने इसके ऊपर भी उपाई डूप निकाला था सावरकरजी रोज फुच जाकर उस होटल में बैठते थे रोज वह जाकर चाय पीते थे और जो लोग सावरकर के विपरित हो या ना हो लेकिन वही होतल में आके इसावरकरंजी से मिलना पड़ता था। वही होतल में घाना हाना पड़ता था। उन ह karş प्रटन में आया होजे सवर्णों की अप्रजिर सूची रखने शुल्वडcuss परसल अशिस्टन ते रहुंत का नाम है बाहराव सावरकर जी के पास इन कोटर में खाना खाय दोई लोगों की सूची थी उसमें उन दिनों सवां 300 से करीम नाम थे हैं किस तरह से और किस चत्राइब सावरकर जी ये काम किया होगा जब हम समझते हैं तो दिमाग चक्राने लगता है सकने, अगर मैं बोलू तो हत्त की अगर पाबंधी ना होती तो सह बोजन उसके बाद मंदिर प्रविश, शाहा प्रविश यह जो एक-एक-एक अंदोलन है यह जो साथों की साथों बेडिया है वो साथो की साथो बेडिया साथ अलग-अलग स्टेशन्स का विशे हो सकती है लेकिन समय की पाबंदी की वज़े से हमें उन्हें सिर्फ पर्श करके आगे बना पड़ा लेकिन सकते ये है कि सावरकर जी के प्रयत्नों की सावरकर जी के कारियों की वज़े से वो सातों की सातों मेडिया एक एक करके तूपनी शुरू हुई एक दो लोगों के बारे में आपको बताना चाहता हूं पहले है भाई मादर वागत यह दमितों के लिए बहुत बड़ा काम करने वाले कार्य करता थे उनके शब्दों में अगर कहा जाए तो पुने या वगेरा बड़े शहरों में हमें सभवोजन की पांच-दस त्रिया भी मिलना मुश्किल होता है सावरकर्ची जब यह रत्नागीरी में हावजन करते हैं वहां तो सैक्रोस्त्रिया भाग लेती है अगर ऐसा आदमी हमें हमारी जगें मिल जाता तो हम उसे सिर्पे बिखा कर नास्ते या दूसरे विठ्ठर रामची शिंदे इप्रेस क्लास मिशन की विठ्ठर रामची शिंदे वह तो सावरकर्ची का कारिय देख की इतना गद्वर होग है कि उन्हों ने कहा सावरकर्ची को मेरी उमर लग जाए सावरकर्ची खुद कहते हैं कि भले भले मैंने जो समुद्र में जो चलान मारी थी वो भले तुम एक देख बहुत बहुत बूल जाओ लेकिन मेरा जो यह संगठन का कारिय यह है बुव कभी मत वुणना दुरदय्व की बात यह है नहीं कि नहीं को कि वो पहदू मैंने आप सभी लोगों को अच्छी तरह से समझाया है कोई बड़ा वक्ता नहीं हूँ नहीं मात्रवाशा है लेकिन आज मैंने क्या करने की कोशिश की है आज मैंने सावरकर जी के जीवन के एक अलग पहदू का आरणम विंदू आपको दिखाया है इस यहां कि अच्छिवन के अलग अलग पहलों के आरणम विंदू है असल जिम्यदावी असल राईद को इसके बाद शुरू होता है कि आख जब घर जाएंगे तब आपको सावरकर जी के उन पहलों को और एक्स्प्लोर करना और पढ़ना है तब कहीं जाकर हमें सावरकर समझ अगर भारत को सच में महासत्ता बनना है तो उसे सावरकरजी की विचारों पे चलना होगा और सावरकरजी के विचारों पे देश चलना मतलब कोई और अलग बात नहीं है तो हम लोगों को सावरकर आत्मसाथ करके आचरण में लाना होगा तभी सावरकरजी के विचारों पे देश चल सकेगा यही मैं कहना चाहता हूँ रुकता हूँ धन्यवर